नमस्कार प्यारे साथियों, मैं pramod sarang आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो कैसे हैं सभी प्यारे साथियों? दोस्तों, आपको एक बड़ा अजीब सा प्रश्न आपके मस्तिष्क में घूम रहा होगा कि मैंने वो संस्था क्यों छोड़ी। तो ये सारे प्रश्न आपने कई बार मुझसे पूछे हैं कि सर अब हम कहाँ पढ़ेंगे, आप कहाँ पढ़ाएंगे। वैसे तो आपको पीछे कुछ एक बड़ा सा पोस्टर, बड़ा सा नाम अच्छा सा दिख रहा होगा वैसे, ठीक है, काफ़ी अच्छा प्लेटफॉर्म है ये भी। लेकिन देखिए, मैं किसी का प्रचार या किसी की बुराई करने नहीं आया हूँ, बस मैं आपको प्रश्नों का उत्तर देने के लिए आया हूँ। बस थोड़ी सी मैं पाँच दस मिनट बात करूँगा आपसे और कुछ आपको समझाने आया हूँ। देखिए, किसी भी संस्था को छोड़ने पर, टीचर या किसी भी संस्था को जुड़ने पर कुछ आ, मतलब एक शौक नहीं होता दोस्तों। ये ये क्या होता है, कुछ मजबूरियां होती हैं, कुछ बहुत बड़े कारण भी होते हैं। तो ना मैं किसी की बुराई करने जा रहा हूँ, ना किसी का प्रमोशन करने जा रहा हूँ, बस मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि कुछ परिस्थितियाँ होती हैं, कुछ मजबूरियाँ होती हैं, कुछ ऐसे ऐसे कारण होते हैं जो लोग छोड़ने पर मजबूर हो जाते हैं या फिर एक ऐसा रास्ता वो पकड़ना चाहते हैं। देखिए, सबसे पहली बात चीज़ है कि कोई कहीं भी परमानेंट नहीं होता है दोस्तों, ठीक है। और आप लोग जैसे कह रहे थे कि सर अब हम कहाँ पढ़ेंगे, आपने यहाँ से छोड़ दिया है तो अब हम कहाँ पढ़ेंगे। देखिए, टीचर से मैं मानता हूँ जुड़ाव हो जाता है विद्यार्थियों का, इतने हमें लगभग डेढ़ दो साल हमें साथ में पढ़ते पढ़ाते हो गया है और ऐसा नहीं है कि हमें छोड़ने के बाद कुछ अच्छा सा फील हो रहा है, क्या बात है, मज़ा आ गया। नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। जब मैंने कुछ मैसेज लिखे या रिप्लाई दिया अपने ग्रुप में, मैंने जब वो मैसेज किया कि बच्चों मैंने ये संस्था छोड़ दी है, तो मेरी आंखों से आंसू आ रहे थे, सच बताऊं। लेकिन मेरे पास आ, मैंने बताया बच्चों को, मैं बच्चों अभी मैं ग्रुप बंद कर रहा हूँ और अभी ऑटो में मेरी आंखों से आंसू आ रहे हैं, तो इसलिए मैंने ग्रुप जो है बंद कर दिया, बच्चों के कमेंट बंद कर दी कि मेरी आंखों से आंसू आ रहे थे। वो कमेंट लिखते समय, बच्चों का रिप्लाई करते समय कि सर अब क्या होगा, हम कैसे पढ़ेंगे। दरअसल जो मेरे टीजीटी पीजीटी के विद्यार्थी थे और सुपर टेट के विद्यार्थी थे जो मैंने वहाँ पढ़ाए थे, उनसे इतना दिली लगाव हो गया, मतलब कि एक डेढ़ साल में मैंने उनको लगातार प्रतिदिन कई सारी क्लासेस मतलब लगातार दी हैं और इतना अच्छा कंटेंट दिया उनको, तो बच्चों का अपने आप ही जुड़ाव हो गया। एक व्यवहारिक तौर पर भी एक अपने घर का सदस्य वो मुझे समझने लगे और मैं उनको समझने लगा। और एक डेढ़ साल के बाद जब एक कोई व्यक्ति दूसरे व्यक्ति से अलग होता है तो आप समझ सकते हैं एक डेढ़ साल बहुत होता है, जबकि मैंने उनको कभी देखा भी नहीं प्यारे दोस्तों को, लेकिन फिर भी आप लोग मुझसे इतना प्रेम, इतना सम्मान देते हैं, तो मतलब मैं अब बहुत ज़्यादा भावुक हो गया उस समय। लेकिन क्या करें, मजबूरी होती है छोड़ने में या किसी कहीं दूसरी जगह ज्वाइन करने में। कोई शौक नहीं होता है कि एक जगह छोड़ दिया चलो दूसरी जगह, फिर तीसरी जगह, नहीं। अब आप कहीं घर लेना चाहते हैं या कहीं रूम रेंट पर लेते हैं तो आपको अच्छा लगता है कि सामान पैक करो, भरो, फिर दूसरी जगह जाओ, फिर सामान अच्छी तरह व्यवस्थित करो, फिर पैक करो, फिर भागो। आदमी स्थिर रहना चाहता है। रहने का मतलब है व्यवस्था से, मतलब जहां आदमी सो सके, आराम मिल सके।
वह व्यवस्थित रूप से स्थिर रहना चाहता है। बार बार उसे शौक नहीं होता है कि सामान को लेकर कहीं दूसरी जगह भागो। लेकिन देखो, अब मैं ये नहीं कहूँगा कि किसी की बुराई कर रहा हूँ, लेकिन फिर भी कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं कि आदमी मजबूर हो जाता है। कुछ परिस्थितियाँ हो जाती हैं यार, कोई फाइनेंशियली प्रॉब्लम है, कोई फैमिली प्रॉब्लम से जाता है, कोई किसी तरह से, कोई किसी तरह से संतुष्ट नहीं है। अपनी इतनी सारी जो <clears throat> जुड़ाव है उन पर आप, कोई व्यक्ति, कोई टीचर है, वो किस तरह से सामंजस्य स्थापित करता है, लोगों से टूटता है तो अंदर से भी टूटता है वो। तो ऐसा कोई किसी का शौक नहीं होता है वहां से छोड़ने का, मतलब एक अंदरूनी कारण है, यहाँ पर मैं आपको नहीं बता सकता। बस ये आपसे कहता हूँ कि जिस चैनल पर मैं फ़िलहाल पढ़ा रहा हूँ वो आप यहाँ पीछे देख रहे हैं, और जुड़ने के लिए मेरे चैनल है, आपका खुद का चैनल है, वहाँ वार्तालाप इस तरह की कोई छोटी मोटी जानकारियाँ लेते रहेंगे दोस्तों, ठीक है। तो बस नाम याद रखिएगा, pramod sarang। आ, बस अगर आपको कभी याद आए तो जुड़ जाइएगा दोस्तों, ठीक है। कोई दिक्कत नहीं है, आप वहीं पढ़ते रहिए जहां पहले पढ़ रहे हैं, कोई समस्या थोड़ी ना है। अच्छे टीचर एक से एक बड़ी बढ़िया टीचर है, जुड़ाव है तो ठीक है, कोई बात नहीं है। लेकिन अगर किसी दूसरे टीचर को मौका दीजिए, वहाँ उस संस्था पर कोई अच्छे टीचर आएंगे उनसे पढ़िए। नहीं मन कर रहा है तो हमारे पास आइए, मेरे पास आइए, कोई दिक्कत नहीं है। बस आपको पढ़ना है, बस एग्जाम पास करिएगा, फिर आप कहाँ हम कहाँ, बस इसी तरह से ज़िंदगी चलती रहती है, ठीक है। फिर वही कहूँगा कि बस अपने रास्ते में कभी छोटा मत समझिएगा खुद को, न किसी दूसरे को छोटा समझिएगा। बस सबसे बड़ी चीज़ है कि अगर आपको आगे बढ़ना है तो अपने आप को सूक्ष्म से विराट समझना है, ठीक है। तो कैसे भला, मैंने एक वो पंक्तियां जो लिखी हैं कि क्षुद्र हूं तारा ब्रह्मांड सा विराट बनूंगा, क्षुद्र हूं तारा ब्रह्मांड सा विराट बनूंगा, अपनी कलाओं का राजा नहीं चक्रवर्ती सम्राट बनूंगा। इसी पथ पर हमें बढ़ते रहना है और आगे बढ़ते बढ़ते आगे आगे, ठीक है। बहुत सारी समस्याएं आएंगी लेकिन उनसे लड़ते रहना है, ठीक है। चलिए मिलते हैं फिर ब्रेक के बाद, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, धन्यवाद।